अले वरिभंड सलाम ऐलेकूम तो पैसे आप से आप अपीद करते हैं कि आप सो ठीक होंगे तो आज हम बनाने जा रहे हैं साही मटर पनीर जिसकी निया मैने द्ध के लिए मैंने 500 ग्रम पनीर लेलिया है इसे हम इसे हमने इस तरीका से किऊस में काट लिया यह हमने यह हमने 1500 ग्राम हरा मटर ले लिया है यह हमने फ्रेस मटर लिया है इसे हमने थोड़ी देर के लिए बॉयल कर दिया था अगर आप लोग पस फ्रोजन मटर हैं तो ऐसी ही बिना बॉयल के रही बनाए यह हमने दो मेडियम साइस के टमाटर को इस तरीका से कीपस में काट लिया यह हमने 10-12 काजू 5-6 अब चले बनाने की प्रोसिस की तरफ अबसे पहले हमने एक कडाही ले लिया कडाही को हमने गयस पुछा दिया इसमें हम थोड़ा सा तेल डालेंगे रिफाइंड और तेल को मची तरीका से गरम होने देंगे तेल मेरा गरम हो चुका है इसमें हम प् प्याज को हम कुस के लिए सौते कर लें हलका सामने प्याज को सौते कर लिया इसमें हम प्याज हरी नीज डाल देंगे अधिन हालका सा नमक श्क्रिंटर कर देंगे ताकि टमाटर हमारा सौत हो जाए तो माटर को सौत होने तक हम कूक कर लेंगे तेल कि टमाटर प्याज हमरा अच्छी तरीका सौत हो चुका गैस के फिले में पॉफ कर लेंगे हम इपनेट है अपॉफ हम निकाल की प्लेट में ठंडा कर दि आपको ऐस पापवस से अ कड़ाई में अ हीं आधिक है तेल डालेंगे गर्माटर प्त्रीग सांटर अच्छी विलेबर कि लिए हम देसी घी डालेंगे यह हमरा मेंगा देसी घीञ आ में इसमें 3 टेबला स्पून देशी घी डाल दिया है अच्छे फिलेबर के लिए अब चाहे तो बटर भी डाल सकते हैं तेल हमारा अच्छी तरीका से गरम हो चुका है अब इसमें हम कुछ खड़े गरम मसाले डाल देंगे दो चोटी लाइची दो दाल चीनी कटुकुरे एक तेलीच में डाल देंगें हालका से अब 2 टेबला स्पून मीची पॉडर 2 तेबला स्पून धन्या पॉडर 1 टी स्पून से थोड़ा सा काम हालदी पॉडर सारे मसाले डाल देंगे कर दो नियुए अब इसमें हम जो बनाया था पेस्ट अब प्यास टमाटर को डाल देगे सारे मसार्यों को अच्छी तरीका से मिक्स कर लेंगे इसने फुरा सम पानी डाल देगे अब इसे हम थोड़ी देर के लिए पकनी के लिए चोड़ देंगे एक मिनट के लिए थोड़ी देर के लिए हमने मसार्य को भून लिया है अब इसमें हम जो हमने बनाया था काजु बदाम का पेस्ट वो डाल देंगे जार को धो कि हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे दो टेबर स्पून सब को अच्छी तरीका से मिक्स कर लेंगे एक से दो मिनिट के लिए हम और पकने देंगे इसे मेडियम फिलम पर ढख करके अब इसमें हम टेस्ट के अकोडिंग आधी टीस्पून नमक डाल देंगे इसमें साथ में मटर भी डाल देंगे थोड़ा बहुत जो कच्छा पन होगा मटर में वही हमारा अच्छी तरीका से फूक हो जाएगा एक मिनट के लिए हम और कूक तर लेंगे एक मिनट के लिए हम और पका लेंगे मसाले को मटर के साथ अच्छी तरीका से हमारा फूक हो चुका है तेल भी उपर आ चुका है अब इसमें हम यह घर की फ्रेस मलाई इसे हमने फ्यट लिया यह हम इसमें से हम दो टेबला स्पून डाल देंगे अब चाहत इसकी जगह पर फ्रेस क्रीम भी डाल सकते हैं अब इसमें हम पनीर डाल देंगे थोड़ी सी हरी धनिया की पत्ती डाल देंगे सब को अच्छी तरीका से मिक्स कर लिए अब इसमें हम थोड़ा सा पानी लगा देंगे थोड़ा सा बिलकुल अधे कप सारी चिजों को हम अच्छी तरहां से मिक्स कर लिया है इसमें हमने आदा कप के करीब पानी लगा दे आए ह 26 मिनट और पकनी के लिए छोड़ देंगे ताकि सारा मसाला का फ्लेवर पनीर के अंदर एंड हैंस हो जाए दिखाते हैं आप लोग को साही पनीर का यह है है हमारे साही पनीर का फाइनल लूप कि कितना बेहतरीन और क्रीमी बन के रेडी हुआ मेरी रेसिपी आप लोग को अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल सबाब मेरा जो फिसल को सबस्क्राइब लाइक और सेयर करें तो थाइंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो